नमस्कार काइन नौलेज में आपका स्वावत है भारत पाकिस्तान के सीमा पर वसा एक भारतिय गाउं तुर्टुक कभी पाकिस्तान में था जम्मु कश्मीर बनने से पहले बल्टिस्तान एक अलग राजे था और यह गाउं उसी का हिस्सावा करता था यहां के लोग अपने आपको आज भी तुर्किस्तान के यादव वन्ष का वन्षज मांते हैं करकोरम पहाडियों से घिरा वाया बहत खुप्सूरत और शांत रहने वाला इलाका एक समय में दुनिया भर में विख्यात और व्यस्त सिल्क रूट का हिस्सा हुआ करता था यहां के जादेतार आवादी मुसल्मानों की हैं देश की दूसरे छोर का यगाओ 1971 से पहले भारत और पाकिस्तान के सीमा विवाद में लंबे समयल ते कुल जा रहा था 1947 में भारत आजार तो हुआ परिया गाओं पाकिस्तान के उत्तरी भाग के सरहत रहें सावन गया था 1971 में लडाई में जीत के बाद भारती कर्णल रविंद्र जैन इस गाओं में पहली बार यहां पहुंच थे सामरी त्रिष्टि से हैला का भारत के लिए जलूरी था इस एरिये को सिया चीन का गेटवे माला जाता है इसलिए 1971 की युद्ध की बाद ही यह गाओं पाकिस्तान को नहीं लोटाया गया माने जाता है कि पाकिस्तान की बंगाली भासी सेना के एक अधिकारी ने भारत की मदद की थी चोंकि पाकिस्तान ने इस्ट पाकिस्तान जो कि आज का बंगला देश है वहां पर कोहराम माचा लिया था वहाँ के सेना ने बंगालीयों पर हवानियत की सारी हदय पार कर तरह-तरह की जुम्ब किये थे इसे बंगाली भाशी लोग नराज थे. तुर्तुक मुर्गो इलाके के बाद भारत का सबसे उतरी स्यमान्थ गाह है आज तुर्टुक भारत का अटूट हिस्सा है और यहां के निवासी भारती यह इतना खुबसूरत है कि जो एक बार यहां आ जाता है वह इसे ताउंब्र नहीं बुल पाता हुआ सुरक्षा कारणों और अतित दुर्गम इलाका होने के कारण यहां कोई मोबाईल तावर नहीं है नोशोचल मीडिया की अभी पहुंच है पर अब लेह लग्दा का केंद्र शाषित पुर्देश बन जाने के बाद यहां विकास की रफ्तार पहुंचेगी यह इस वीडियो मे इतना ही मिलते रहेंगे आपसे ऐसे ही रोचेग वीडियो के साथ हमारे चैनल काइन नॉलेज को सब्सक्राइब कर दें हमारे साथ बंद रहने के लिए आपका बहुत-बहुत आबहर धन्यवाल नमस्कार